Hello everyone, welcome to Smart Market Tips. Friends, in this video we'll learn how to buy a stocks, how to buy a stocks using HDFC Securities का जो नया एप्लीकेशन है, मोबाइल एप्लीकेशन invest right. तो invest right में कैसे स्टॉक को बाय किया जाता है वही हम लोग पूरा डेमो दिखाएंगे आपको, आपको पूरा स्टेप बाय स्टेप बताएंगे सो that आप एक स्टॉक आसानी से खरीद सकें। अगर आप न्यू बिगिनर्स हो hdfc securities में, if you are new user in hdfc securities invest right app आप अगर नया यूज़ कर रहे हो तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है। अगर आप नया बिगिनर्स हो एंड सोच रहे हो कि आप Stock Market में बिगिन करोगे how to invest, तो मैं आपको सलाह दूंगा, सजेस्ट करूंगा you can go with either hdfc securities और आप अपस्टॉक्स के साथ जा सकते हो, क्योंकि अपस्टॉक्स एक, एक बहुत ही थर्ड जनरेशन का इजी टू यूज़ एक एप्लीकेशन है जहाँ पे ब्रोकरेज बहुत ही सस्ता है compare to hdfc securities, क्योंकि hdfc securities में भैया थोड़ा सा ब्रोकरेज ज़्यादा है। तो ये अगर आपको अपस्टॉक्स के साथ जाना है तो अपस्टॉक्स का अकाउंट ओपनिंग का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, चाहो तो आप वहाँ पे Click करके भी फ्री में आपका अकाउंट डिजिटली ऑनलाइन आप ओपन कर सकते हो। बट ये वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, दिखाऊंगा डेमो के साथ कि आप invest right app में hdfc securities का कैसे आप एक स्टॉक को बाय कर सकते हो स्टेप बाय स्टेप। तो देखिए, जो आपके एक लॉगिन करने के बाद invest right ये जो ऐप है, यहाँ पे आपको लॉगिन करने के बाद आप यहाँ पे देखेंगे काफ़ी सारा यहाँ पे टॉप गेनर्स, टॉप लूजर्स यहाँ पे जो है लिस्टिंग है, तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा। अगर आपको लगता है कि कोई स्टॉक्स आपको ख़रीदना है तो यहाँ पे देखिए एक लुकआउट बटन है ऊपर, यहाँ पे जो लुकआउट सर्च बटन है, तो यहाँ पे आपको Click करना है। ठीक है, यहाँ पे आपको Click करना है और आपको जो भी स्टॉक खरीदना है, फॉर एग्जांपल आप SBI State Bank of India का स्टॉक खरीदना चाहते हो तो आप यहाँ पे स्टेट बैंक यहाँ पे आप अगर आप टाइप करेंगे तो यहाँ पे आपको आ जाएगा, यहाँ पे देखिए आ गया। या फिर आप ओनली SBI भी आप टाइप कर सकते हो। तो यहाँ पे चलिए हम लोग SBI type कर लेते हैं, स्टेट बैंक भी आप टाइप कर सकते हो। तो SBI आप जैसे ही टाइप करेंगे यहाँ पे देखिए स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का ये वाला जो स्टॉक्स है, ठीक है, ये BSE और NSE और BSE दोनों आ गया। तो आप कोई भी एक को Click कीजिए और यहाँ पे आपको पूरा चैट दिखाई देगा, कंपनी का फीचर्स, कंपनी का ओवरव्यू, कंपनी का ऑप्शंस, कंपनी का टेक्निकल एनालिसिस, रिसर्च कॉल्स, सारे के सारे न्यूज़ क्या है, कुछ रिसेंट इवेंट्स है क्या कंपनी का, analyticals, financials, mutual fund holdings, कौन सा कौन सा म्यूचुअल फंड SBI में निवेश किया है, कंपनी का बायोडेटा, सारे कुछ देखने के बाद अगर आपको लगता है कि हाँ ओवरव्यू में फिर से जाना है वापस एंड आपको देखना है मार्केट की स्टेटस, परफॉर्मेंस, सब कुछ देखने के बाद आपको अगर लगता है कि भैया मुझे ये स्टॉक तो ख़रीदना है, ठीक है, तो आप खरीदिए। इस स्टॉक को कैसे खरीदेंगे, यहाँ पे देखिए बाय का एक बटन दिया गया है दोस्तों, यहाँ पे देखिए बाय बटन एक दिया गया है और उसके बाजू में एक सेल का बटन दिया गया है। तो आपको बाय बटन पर Click करना है, ये जो बाय बटन है इस पर Click करना है। तो चलिए हम लोग बाय बटन पर Click करते हैं।
तो यहाँ पे देखिए आप जब भी बाय बटन पर Click करेंगे यहाँ पे आपको एस बी आई स्टॉक दिखाई देगा एंड साथ साथ उसका बी एस सी का प्राइस six hundred twenty rupees, N S C का प्राइस सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी रुपीज़। यहाँ पे बाई, यहाँ पे जो है ये आपको ऑलरेडी सिलेक्टेड रहेगा, सेल यहाँ पे नहीं रहेगा क्योंकि आप बाय ऑप्शंस किए हो, ठीक है। Exchange type by default N S C रहेगा, आप चाहो तो इसको बी एस सी भी कर सकते हो यहाँ पे टैप करके। ऑर्डर टाइप कैश, Intraday अगर है तो Intraday करेंगे। कैश मैं आपको दिखाता हूँ कैश कैसे करना है। तो मैं यहाँ पे एन एस सी सेलेक्ट कर लिया वापस, यहाँ पे कैश है, क्वांटिटी कितना है, क्वांटिटी, अ, मैं आपके लिए फॉर डेमो पर्पस टेन क्वांटिटी में डालना चाहूँगा। और यहाँ पे देखिए बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे जो है मार्केट सिलेक्शन है, तो मार्केट का टाइम है आपको पता है नाइन फिफ्टीन में ओपन होता है, नाइन फिफ्टीन से थ्री थर्टी तक हमारा मार्केट टाइमिंग है। यहाँ पे इसी बीच में आप कोई स्टॉक बेच सकते हो, खरीद सकते हो, ठीक है। तो अभी देखिए जो टाइम है दोस्तों, यहाँ पे टाइम है अभी रात को एट थर्टी, तो अभी मार्केट आवर से बाहर है, तो we can not buy market order. आपको अगर बाई करने जाएंगे, यहाँ पे देखिए फाइनल प्राइस आपको दिखाई देगा एंड जब भी आप बाई करने जाएंगे तो आपको एक मैसेज दिखाई देगा कि यहाँ पे पूरा आपको कंफर्मेशन दिखाई देगा। उसके बाद कंफर्म, कंफर्म आप जैसे करेंगे यहाँ पे आपको एक मैसेज दिखाई देगा, trading <coughs> can not be done, ये market order can only be placed during trading hours, not before और आफ्टर दिस टाइम। मतलब अभी रात को एट थर्टी हो गया है तो नाइन फिफ्टीन टू थ्री थर्टी तक आपको ट्रेड कर सकते हैं। तो इसीलिए आपको मार्केट ऑप्शन सिलेक्शन नहीं कर सकते हो। अगर आप मार्केट टाइम से बाहर कर रहे हो तो आपको लिमिट ऑर्डर सेलेक्ट करना है। यहाँ पे देखिए मार्केट के बाजू में एक लिमिट बोल के ऑप्शन है, उसको सिलेक्शन करना पड़ेगा और आपको एक प्राइस सेट करना पड़ेगा, लिमिट प्राइस, कि आप भैया कौन सा प्राइस में आप परचेस करना चाहते हो। अभी तो स्टॉक का प्राइस है सिक्स ट्वेंटी रुपीज़, बट आप कौन सा प्राइस में बाई करना चाहते हो। मान लीजिए आप ये चाहते हैं कि सिक्स ट्वेंटी नहीं, मैं थोड़ा अगर स्टॉक नीचे आता है सिक्स हंड्रेड तक तो चा-, तब जाके मैं इसको बाई करूँगा, ठीक है। तो आप इसी, उसी हिसाब से आप प्रा-, प्राइस जो है यहाँ पे सिक्स हंड्रेड यहाँ पे मेंशन कर दो। यहाँ पे सिक्स हंड्रेड आपने डाल दिया और नीचे आप देखेंगे कि जैसे आप सिक्स हंड्रेड डाल दिया, यहाँ पे जो टेन, अ, स्टॉक्स आपने ख़रीदे हो, टेन, अ, ज़ा सिक्स हंड्रेड, आपको टोटल सिक्स थाउजेंड प्राइस आपको यहाँ पे दिखाई देगा। यहाँ पे जो दिखा रहा है सिक्स थाउजेंड, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, बाय करते हैं। बाय आप जैसे करेंगे दोस्तों, नेक्स्ट पेज में आपको पूरा डिटेल्स यहाँ पे दिखाई देगा। ऑर्डर अमाउंट, एक्शन टाइप है buy, total amount, quantity ten, product type cash, पूरा लिमिट ऑर्डर, पूरा आपको दिखाई देगा। यहाँ पे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट जो आपको लिंक दिया गया है, व्यू ब्रोकरेज डिटेल्स, यहाँ पे आपको Click एक बार ज़रूर करना है, देख लेना है कि कैसे कैसे आपके जो ऑर्डर है उसमें आपको ब्रोकरेज देना पड़ रहा है। तो मान लीजिए आपका ब्रोकरेज यहाँ पे पूरा यहाँ पे ब्रेकआउट, ब्रेकआउट दिया है, कहाँ पे कहाँ पे कौन सा कौन सा चार्जेस है, security transaction, SEBI turnover fees, taxable values, GST, ये सारे के सारे ऑप्शंस आपको दिखाई दे रहा है। एंड फाइनली आपको जो टोटल ब्रोकरेज पे करना पड़ेगा वो है thirty six rupees sixty three पैसा। ये आपका मतलब आपका सिक्स थाउजेंड का जो प्राइस है स्टॉक का प्लस थर्टी सिक्स रुपीज़, ठीक है, तो टोटल हो गया six thousand thirty six rupees sixty three पैसा आपको पे करना पड़ेगा ब्रोकरेज, ठीक है, एक्स्ट्रा ब्रोकरेज के लिए। तो आप जैसे इसको देख लिया, इसको क्लोज कर देंगे। फिर यहाँ पे देखिए कंफर्म बाय ऑर्डर है, यहाँ पे कंफर्म बाय ऑर्डर आपको यहाँ पे दिखेगा नीचे में, इसको आप, आप Click कर देंगे, ठीक है। तो चलिए Click कर देते हैं। यहाँ पे देखिए एक आपको और एक मैसेज आएगा, the market is now closed, क्योंकि ये रात को अभी एट थर्टी हो रहा है। Would you like to place an offline limit order instead? This off market order would be sent to exchange to normal market continuous sessions. जब मार्केट ओपन होगा नाइन फिफ्टीन सुबह को, मॉर्निंग को, तो आपका ऑर्डर सेंड कर दिया जाएगा बाय डिफ़ॉल्ट। जो प्राइस आपने सेट किए हो उसी प्राइस में अगर स्टॉक नीचे आता है तो एग्जीक्यूट होगा, ठीक है। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे ओके बटन पर Click करना है। आप जैसे ओके बटन पर Click करेंगे, आपका जो लिंक्ड बैंक है उसके ही वहाँ से पैसा कट जाएगा। यहाँ पे टोटल आपका दिखाई दे रहा है, देखिए जो टोटल प्राइस सिक्स थाउजेंड स्टॉक का price and brokerage thirty six rupees sixty four पैसा। ये पैसा आपका जो बैंक है उस बैंक से आपको कट जाएगा, कटेगा, होल्ड करेंगे। फिर आप जब भी यहाँ पे होल्ड एंड कंफर्म करेंगे दोस्तों तो आपका ऑर्डर प्लेस्ड हो जाएगा, ठीक है। आपका ऑर्डर हो जाएगा प्लेस्ड, मतलब आपका ऑर्डर हो गया प्लेस्ड। नेक्स्ट डे नाइन थर्टी को, नाइन फिफ्टीन को वो ऑर्डर आपका एग्जीक्यूट हो जाएगा। अगर सिक्स हंड्रेड प्राइस तक वो नीचे आता है तो, अगर नहीं आता है तो एग्जीक्यूट नहीं होगा, ठीक है। तो आपको वो ऑर्डर आप कैसे देखेंगे, ऑर्डर सेक्शन में जाके आपको वो ऑर्डर देख सकते हैं। आपको मैं दिखा देता हूँ ऑर्डर सेक्शन कहाँ पे दिखना है, वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे देखिए, जब आप फिर से होम स्क्रीन पर आएंगे, नीचे जो सेक्शन है dashboard, watch list, order and portfolio, यहाँ पे देखिए आपको एक पोर्टफोलियो का ऑप्शंस मिलेगा नीचे, यह ठीक है। तो आपको पोर्टफोलियो में आप जैसे Click करेंगे दोस्तों, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे पोर्टफोलियो के अंदर वो स्टॉक्स आपको दिखाई देगा। इवन आपका डीमैट बैलेंस जो यहाँ पे ऑप्शंस है, यहाँ पर भी आपको स्टॉक दिखाई देगा अगर एग्जीक्यूट हुआ है।
तो वहाँ से जाके फिर से सेल आप कर सकते हो। सेल का भी प्रोसेस लगभग सेम है, बट और एक डेडिकेटेड वीडियो बनाऊंगा। आप प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा अगर आपको सेल प्रोसीड्योर का वीडियो चाहिए तो सेल का डेमो के लिए मैं अलग से एक वीडियो बना दूंगा। इस वीडियो को कैसे लगा है आपको ज़रूर कमेंट करना। अगर अच्छा लगा है, यूज़फुल रहा हो तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करना, चैनल को सपोर्ट करना। You can also take channel membership for stock recommendations and endless support. कोई भी अगर क्वेरी है तो आपको तुरंत हेल्प मिल जाता है अगर आप चैनल मेंबरशिप हो तो। चलिए, thanks for watching this video. मिलते हैं ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के साथ अगले वीडियो में। Thanks for watching again.